आज कश्मीर का पुलवामा पुरे देश को पढ़ाने में महत्पपुन भूमी का निभा रहा है। आज देश भर में बच्चे अपना हुंबर करते हैं, नोट्स बनाते हैं, तो कहीं न कहीं इसके पीछे पुलवामा के लोगों की कड़ी महनत भी है। कश्मीर घाटी पुरे देश की करीब करीब 90 प्रतिशत पैंसिल स्लेट लकडी की पट्टी की मांग को पुरा करती हैं, और उसमें बहुत बड़ी हिस्सेदारी पुलवामा की है। एक समय में हम लोग विदेशों से पैंसिल के लिए लकडी बंगाते थे, लेकिर अब हमारा पुलवामा इश्क शेत्र से देश को आत्मनिर भर बना रहा है। वास्ताव में पुलवामा के ये पैंसिल स्लेट्स स्टेट्स के बीच के गैप्स को कम कर रहे हैं। गाटी की चिनार की लकडी में हाई मोश्चूर कंटेंट और सौपनेस होती हैं, जो पैंसिल के निर्मार के लिए उसे सबसे सुटेबल बनाती हैं। पुलवामा में उख्षू को पैंसिल विलेज के नाम से जाना जाता है। यहां पैंसिल स्लेट निर्मान की कई इकाईया है जो रोजगार उपलब्द करा रही है और इनमें काफी संख्या में महिलाएं काम करती हैं साथियों पुलबामा की अपनी ये पहचान तब स्थापित हुई है जब यहां के लोगों ने कुछ नया करने की खानी काम को लेकर रिस्क उठाया और खुद को उसके प्रती समर्पित कर दिया ऐसे ही करमट लोगों में से एक है मंजूर एहमद अलाई पहले मंजूर भाई लकड़ी काटने वाले एक सामाने मद्दूर थे मंजूर भाई कुछ नया करना चाहते थे ताकि उनके आने वाली पीडियां गरीबी में न जीए उन्होंने अपनी पुस्तेनी जमीन बेच दी और एपल बुडन बॉक्स यानि सेव रखने वाले लकड़ी के बखसे बनाने की उनिट्स शूरू की वे अपने छोटे से बिजनेस में जुटे हुए थे तबी मंजूर भाई को कही से पता चला कि पैंसिल निर्माण में पॉप्लर वूड यानि चिनार की लकड़ी का उप मन्जूर जी को ये बहुत फायरेमन लगा और उनकी आमद ने भी अच्छी खासी बढ़ने लगी समय के साथ उन्होंने पैंसिल स्लेट मैनिफेक्टरिंग मशिनरी ले ली और उसके बाद उन्होंने देश की बड़ी-बड़ी कम्पनियों को पैंसिल स्लेट की सर्प्लाई मन्जूर भाई के इस बिजनेस का टनूबर करोडों में हैं और वे लगभग 200 लोगों को आजीविका भी दे रहे हैं आज मन की बात के जरिये समस्त देश वास्चों के और से में मन्जूर भाई समेत पुलवामा के महनत कस भाई बहनों को और उनके परिवार वानों को उनकी प्रसौंसा करता हूँ आप सब देश के यंग मैंड्स को सिक्षित करने के लिए अपना बहुमुली योगदान दे रहे हैं